नमस्कार मैं पूजाप्रिया लाइब स्रीज के एस्ट्रो चैनल में आपका स्वागत है कुंडली की ग्रह दशाएं जिंद्गी की शुब अशुब घटनाओं के बारे में बताती है वैसे ही हाथ की रिखाएं जिंद्गी में आने वाले संगर्स और मुसीवितों के बारे में बताती है हलाकि हाथ की रिखाएं बदलती रहती है लेकिन कुछ रिखाएं कभी नहीं बदलती साथी हथेटी के बदलाब भी कई एहम संकित देते हैं ऐसे में कुछ रेखाओं पर नजर रखना बेहर जरूरी है जो अशुप घटनाओं का इशारा देती है। कई बार जुन्दिगी में ऐसा होता है कि मुसीविते खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। ऐसे बुरे बक्त के बारे में हस्त रेखाएं के जड़िये आप पहले से जान सकते हैं। ऐसे संघर्स में समय का हाथ की तीन स्थितियों से पता चल सकता है। सबसे पहले अगर बात करें तो जिन जातकों के हथेली में किसी भी रेखा या परवत पर द्वीप का निशान हो। उनकी जिंदगी में मुश्किले आती है। द्वीप का निशान उस रेखा या परवत के परभाब को कम जूर करता है। लिहाज़ा जिस परवत या रेखा पर द्वीप का निशान होगा उसे उस छेत्र में बाधाय या समस्याय जहेनली पर सकती है। कुछ जातकों का हाथ धेर सारी छोटी छोटी रेखाओं से भरा रहता है। यानि कि कई व्यक्ति आपको ऐसे मिलेंगे जिनके हाथ पर कई सारी रेखाए छोटी छोटी होती है। ऐसी स्तिती को बहुत अशुमाना जाता है। ये रेखाएं व्यक्ति की जुन्दगी में एक के बाद एक आने वाली मुसीबतों का संकेत देती है। ऐसे जातकों को बिमारियों, दुरघटनाओं, धन हाने, इत्यादी समस्याएं को जहलनी पड़ती है। कह सकते हैं कि ये रेखाएं दुरभाग्य का इशारा है। जिन जातकों की सबसे छूटी उंगली पर धेड़ सारी आरी लाइने हो। उनमें भी जुन्दगी में बहुत संघर्स करना पड़ता है। आम तोर पर इन जातकों को मान हानी का सामना करना पड़ता है। हथीली में किसी भी जगह पर काले धब्बे होना दुरभाग्य के निशानी है। ऐसे जातक ना केवल धेड़ सारी मुसीबते जलते हैं बलकि जुन्दगी के इन हालातों के कारन निराश भी हो जाते हैं। तो यानि कि अब आपके हाथ में कुछ ऐसी भी रिखाएं हैं जो आपको अशुब संकेत देती हैं। उसके बारे में अब आप पहले से चान सकते हैं। आप भी अपने हाथ को देखे और उसमें पता करें कि आपके हाथ में इनमें सी वो कौन सी रेखाए हैं जो आपके मुसीवतों का कारण बन रही है अगर सबसे पहले बात करें तो आपके हाथ के किसी रेखा पर या परवत पर द्वीप का निसान होना दूसरा जो आप बहुत देखते होंगे या बहुत लोगों के हाथे में देखते होंगे किसी के हाथ में छोटी-छोटी बहुत सारी रेखा है मतलब एक रेखाने बहुत सारी छोटी-छोटी रेखा है मतलब ये छोटी छोटी रिखाएं आपके छोटी छोटी मुसीबतों का कारण है आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताएं साथ ही ऐसे ही अन्य तमाम जानकारियों के लिए हमारी चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बुक पेच को लाइक करें